ट्रेन में सफर करने वालों के लिए अच्छी खबर है रेलवे ने ट्रेन में खाना खरीदना और आसान कर दिया अब यात्री कैश की जगे अपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड से भी खाने के लिए बिल चुका सकेंगे रेल मंत्राले का मानना है कि इससे यात्रियों की आस ट्रेन में सफर के दोरान खाना खरीदना और पेमिंट करना बहुर भी आसान हो गया है रेल मंत्राले ने यात्रियों को सुविधा देते हुए डेबिट या क्रेडिट कार्ड के जरिये भी खाने पीने का समान खरीदने की विवस्था कर दी है अब यात्री कैटरिंग स्ट निकले रेलवे लगाता कई कदम उठा रहा है ताजा कदम में रेलवे ने इस तरीके के पॉस मशीनों को शामिल किया है पॉइंट ऑफ सेल इस पॉस मशीन का सीधा मतलब यह है कि जब मुसाफिर कोई भी खाना खरीदता है या कोई समान खरीदेगा तो वह इस मशीन के जर ओर छार्जिंग की शिकाइत को कम किया जा सकेगा साथि डिजिटल क्राजेक्शन जाने की काड जरी डेवेर गेट कर्णि इसर समस्या हो से भी पार किया जा उसको निजह इसंको निजात त्पाया जाए उनको धीर धीर दूर करने के कुशिश की जारी है P.O.S. मशीन लगाने के पीछे रेलवे का कहना है कि उन्हें लगातार मुसाफिरों से ओवर चार्जिंग की शिकायते मिल रही थी जिसे रोकने के लिए P.O.S. बिलिंग मशीने लगाने का फैसला किया गया है इसके इलावा P.O.S. मशीने यात्रियों और वेंडर्स को छुट्टे की समस्या से भी रिजा दिलाएंगी मुसाफिरों को रेलवे की नई पहल पसंद आ रही है लेकिन वो बिलिंग असान करने के साथ साथ खाने की क्वाल्टी में और सुधार करने की मांग कर रहे है देखा जाए तो ये तो एक अच्छा कदम है लेकिन सबसे पहले तो जो फूट की जो क्वालिटी है असली तो उस पे होना चीजी ना ये तो एक अच्छा कदम है लेकिन बहुत सारी चीज़े नीड टू इंप्रूव क्वालिटी में हर चीज में वहत बढ़िया है, ऐसे कि जैसे ओवर्चार्जिंग थे जो ले ले रहे थे, वो सब बंद हो जाएगा इसमें फिलहाल रेलवे ने दरजन भर मेल और एक्स्प्रस टेनों में करीड 2200 कैटर्स को पियोस मशीन उपलत कराई है रेलवे का कहना है कि आने वाले वक्त में पियोस मशीन की संख्या और बढ़ाई जाएगी तमाम ट्रेन में 2000 से ज्यादा पॉस मशीन यानि की पॉइंट ऑफ सेल मशीन को पियोग में लाए जा रहा है झाले जाएगी